Hello friends, आप सभी का स्वागत है Book Chemistry Classes में। तो अभी तक हमने कोऑर्डिनेशन केमिस्ट्री अजय कुमार का कंप्लीट पूरा उसका chapter one to chapter seven पूरा कंप्लीट किया, मतलब हमने पूरा उसका बुक्स रीडिंग कर चुका हूँ, ठीक है। अब हम पढ़ेंगे ऑर्गेनोमेटालिक्स केमिस्ट्री। अब इसके लिए कौन से अच्छा बुक है ऑर्गेनोमेटालिक सिंपल वर्ड में जो हमें ज़्यादा अच्छे समझ में आ जाए, और इसके लिए हमने सोचा कि सबसे बेस्ट बुक मैं अपनी मैं मेरा ओपिनियन से B D Gupta and Elias sir का लगता है मुझे, ठीक है। तो इस आ, मतलब ऑर्गेनोमेटालिक्स हम इस राइटर से पढ़ेंगे, B D Gupta Elias sir बहुत ही नाम है, मतलब अच्छे राइटर हैं और बहुत ही अच्छे सिंपल वर्ड में उन्होंने इस चैप्टर को समझाया गया, ठीक है। तो चैप्टर स्टार्ट करने से पहले मैं दोस्तों आप लोग से यही कहना चाहूँगा, प्लीज़ आप इस चैनल को लाइक और सब्सक्राइब और शेयर जरूर करिए। प्लीज़ आप सब्सक्राइब करके रखिए, क्योंकि हम डेली कुछ ना कुछ नया लाएंगे, मतलब उस चैप्टर नए टॉपिक्स पे लाएंगे, ठीक है। तो आप इसको सब्सक्राइब करेंगे और बेल नोटिफिकेशन ऑन करेंगे तो आपको मतलब मिलता रहेगा कि हाँ कोई वीडियोस अपलोड हो रहा है कि नहीं हो रहा है, ठीक है। तो चैप्टर शुरू करने से पहले हम उसका कंटेंट देखेंगे, उसमें क्या क्या हमें पढ़ना है। तो फर्स्ट है चैप्टर नंबर वन इंट्रोडक्शन, पहले हम इंट्रोडक्शन देखेंगे। फिर उसके बाद सेकंड चैप्टर है eighteen valence electron rule, eighteen valence electron rule देखेंगे उसको। फिर थर्ड है मेटल कार्बोनिल्स एंड uh, उसके बाद ये सब आपको कंटेंट पता होगा तो आप अच्छे से उसको पढ़ सकते हो, और मैं एक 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 चैप्टर का एक एक वीडियो अपलोड करता रहूंगा, ठीक है। चैप्टर नंबर फोर है neutral spectator ligand that is phosphine and N heterocyclic carbenes के बारे में। चैप्टर फाइव है alkenes and alkynes as a ligand, ठीक है। चैप्टर नंबर सिक्स है carbenes and carbynes complexes with metal carbon double bond and triple bond, ठीक है। एंड चैप्टर सेवन है alkyl aryl and ligands with higher hapticity, ठीक है। चैप्टर एट है unique reaction in organometallics chemistry and chapter nine है आपका ligand substitution reaction and functionality in organometallics compound, ठीक है। चैप्टर टेन है आपका मेटल क्लस्टर। चैप्टर इलेवन है homogeneous catalysis using organometallics compound and chapter twelve है आपका catalytic hydrogenation of alkenes and related reactions. Chapter number thirteen है आपका हाइड्रोफॉर्माइलेशन, ठीक है, सब बहुत इंपॉर्टेंट। चैप्टर नंबर फोर्टीन है methanol carbonylation and olefin oxidation that is Monsanto, Cativa and Wacker process. Chapter number fifteen है ओलिफिन मिथाथेसिस, ठीक है। चैप्टर सिक्सटीन है palladium catalyse C C and C N cross coupling reaction. इसमें आपको पता है हेक, सुजुकी, सोनो गेसीरा, स्टीली, कुमारडा सब आते हैं, ठीक है। चैप्टर नंबर सेवनटीन है आपका olefin polymerization and oligomerization reaction, ठीक है। चैप्टर नंबर सेवनटीन है आपका। एंड चैप्टर नंबर एटीन है फेरोसिन्स में स्ट्रक्चर, बॉन्डिंग एंड रिएक्शन, ये इतना हमें पढ़ना है, ठीक है। चैप्टर नंबर नाइनटीन और चैप्टर नंबर ट्वेंटी जो है ना, चैप्टर नंबर नाइनटीन क्या है ऑर्गेनोमेटालिक्स पॉलीमर, और चैप्टर नंबर ट्वेंटी क्या है, ट्वेंटी चैप्टर नंबर क्या है आपका, यहाँ पे देख लो एक मिनट, हाँ चैप्टर नंबर ट्वेंटी ने आप ट्वेंटी है आपका बायो इनऑर्गेनोमेटालिक्स केमिस्ट्री। तो जो भी कॉम्पिटिटिव एग्जाम होते हैं चैप्टर नंबर नाइनटीन और ट्वेंटी उतना इंपॉर्टेंट नहीं है, बट अगर मेरे पास टाइम रहा या आप लोग के अगर आप लोगों बोलोगे तो chapter number nineteen and twenty में बुक्स रीडिंग करके समझा दूंगा आपको, ठीक है। बट मेरा मेन फोकस रहेगा चैप्टर नंबर एटीन तक अप टू कंप्लीट करना विथ एक्सप्लेनेशन, जितना हो सकता है मुझसे, जितना मुझे समझ में आएगा या जितना मैं कर सकता हूँ उतना ये हो गया, ठीक है। तो दोस्तों organometallic chemistry आपको पता है कि कितना ज़्यादा वेटेज रखता है एग्जाम में। कहीं नेट का एग्जाम अगर बोला जाए तो टू थाउजेंड एटीन में फोर्टी सिक्स फोर्टी फाइव मार्क्स के आया था अकेले ऑर्गेनोमेटालिक्स टॉपिक से। तो मैं समझता हूँ कि इस टॉपिक को, हर एक चैप्टर को आप ध्यान से सुनिएगा, समझिएगा, ठीक है। और बुक्स रीडिंग में आपको ये बेनिफिट होता है कि एक एक वर्ड, मतलब इससे बाहर तो कुछ पूछ ही नहीं सकता। अगर आप बुक्स रीडिंग करके मतलब बुक्स पढ़ के गए हो ना यार, बुक्स सुन के भी गए हो कहीं से कहीं से भी, नोट्स तो आप पढ़ते हो, नोट्स तो हर किसी के पास है, कहीं वीडियो लेक्चर सबके पास है, बट बुक्स रीडिंग करने से क्या फ़ायदा होता है, कहीं कहीं से भी क्वेश्चन आपको कुछ नया नहीं लगेगा, आप सब कुछ हैंडल कर लोगे, उसमें कुछ कॉन्सेप्ट समझोगे, ठीक है। मैं ये नहीं बोलता आप बुक्स रीडिंग कर रहे हो तो आपको पूरा हंड्रेड परसेंट समझेगा, नहीं, आपको eighty percent, seventy percent, sixty percent जितना भी समझे, बट आपको ज़रूर फ़ायदा करेगा, ठीक है। तो प्लीज़ इस पर आप मतलब इस चैनल को सब्सक्राइब करिएगा। किसी को अगर लगता है कि हाँ शेयर करने के लिए है, आपको किसी को शेयर करेंगे तो उसका ही फ़ायदा होगा, आपका ही फ़ायदा होगा, ठीक है। और लाइक भी करेंगे तो मुझे ज़्यादा अच्छा लगेगा कि हाँ मैं कुछ अच्छा कर रहा हूँ आप लोग के लिए, ठीक है। तो चलिए दोस्तों आज चैप्टर नंबर वन स्टार्ट करते हैं। और बहुत ही छोटे छोटे चैप्टर है, ऐसा नहीं कि ज़्यादा लेंदी टाइम रहे। जैसे कोऑर्डिनेशन केमिस्ट्री का थोड़ा लेंदी हो गया था, दो दो घंटे का एक ही चैप्टर था, लेकिन यहाँ पे आपको हाफ एन आवर, एक घंटे के अंदर ही पूरा चैप्टर कवर हो जाएगा, एक ही चैप्टर, ठीक है। तो चैप्टर नंबर वन यहाँ पे है, तो स्टार्ट करते हैं। इंट्रोडक्शन, चैप्टर नंबर वन, ठीक है। What is organometallic chemistry? Organometallic chemistry है क्या पहले? तो organometallic chemistry deals with molecules that contain metal carbon bond. क्या होता है ऑर्गेनोमेटल organometallic chemistry क्या करता है, ऐसे मॉलिक्यूल डील करता है जिसमें मेटल और कार्बन का बॉन्ड डायरेक्टली हो, ठीक है। मेटल कार्बन बॉन्ड मतलब मेटल मतलब क्या, सोडियम पोटेशियम जितने भी मेटल्स हो गए, और कार्बन तो आपको पता ही है, जिनमें मेटल और कार्बन का बॉन्ड हो। यहाँ पे जैसे बता रहा हूँ आपको, जैसे ये हो गया प्लेटिनम हो गया, प्लेटिनम और कार्बन का बॉन्ड हो गया, तो ये मेरा ऑर्गेनोमेटेलिक कंपाउंड हो गया। कोई सा भी आप ले लो, मतलब टाइटेनियम का हो गया, कार्बन का हो गया, कोई सा भी आप मेटल, मेटल है ये, ये कार्बन है, ठीक है, इसके बीच में कोई भी बॉन्ड आपको डायरेक्टली दिखा, उसको हम बोलेंगे organometallic chemistry. While many chemists prefer to say that for a compound to be classified as an organometallic compound, the type of metal carbon bonding in a molecule should be covalent or partially covalent in nature. जब भी मतलब मेटल कार्बन का मतलब ऐसा बोला जाता है कि क्लासिफाइड करो ऑर्गेनोमेटल केमिस्ट्री, तो टाइप ऑफ मेटल कार्बन कैसा होता है, should be classified into covalent or partially covalent in nature. The scientific community as well as general publishing articles in organometallic chemistry tells take a more liberal view, ठीक है।
This leading journal of the field define an organometallic compound as one in which there is bonding interaction. Bonding interaction means ionic, covalent, localized or delocalized between one or more carbon atom of an organic group or a molecule and a main group, transition, lanthanide, actinide, metal atoms. ठीक है, वही सिंपल सा है कि मेटल और कार्बन के बीच में बॉन्ड हो रहा है, कुछ भी कोवेलेंट हो, लोकलाइज हो, आयनिक हो, डीलोकलाइज्ड हो, कुछ भी हो, ठीक है। Following long standing tradition, organic derivatives of the metalloid such as boron, silicon, germanium, arsenic, tellurium are also included in this definition. ठीक है, हम जैसे कार्बन को लेते हैं वैसे हम बोरॉन को, सिलिकॉन, जर्मेनियम, इन सबको भी मतलब इसमें डिफाइन करेंगे। It is also introduced into understood that the element to which carbon is bound is more electropositive than carbon sorry it is also understood that element to which carbon is bound is more electropositive than carbon in organometallic compounds. Simple से यहाँ फंडा ये है कि जैसे आपने बोलते हो कि मेटल और कार्बन का बॉन्ड होना चाहिए, ठीक है, बट यहाँ पे मैं बोल रहा हूँ यहाँ पे कि आप कोई भी कंपाउंड मतलब कुछ भी ले लो, ए ले लो, ठीक है, और आप कार्बन ले लो, ये हो गया कार्बन और ये ए कुछ भी हो गया। कंडीशन ये है कि जो आप ए जोड़ रहे हो ना, ये मोर इलेक्ट्रोपॉजिटिव होना चाहिए कार्बन से, ठीक है, इसी को हम ऑर्गेनोमेटेलिक केमिस्ट्री बोल सकते हैं, ठीक है। ऐसा नहीं कि सिर्फ मेटल, मेटल तो देखो मेटल जनरल सी बात है इलेक्ट्रोपॉजिटिव है, ठीक है, कुछ भी हो ऐसा कंपाउंड यहाँ पे होना चाहिए जो कार्बन से मोर इलेक्ट्रोपॉजिटिव नेचर हो, हो रखता हो, उसी को हम वहां पे रख सकते हैं, ठीक है। वही बोल रहे हैं यहाँ पे कि it is also understood that element to which carbon is bound to more electropositive than हाँ more electropositive than carbon in organometallic compound, ठीक है। वेट वेट हाँ, based on the periodic table one can broadly classified organometallic chemistry further into transition metal. देखो मेटल को आपने कैसे मतलब किस कैसे कैसे ब्रेक कर सकते हो, आप ट्रांजिशन मेटल ले सकते हो, main group metal, main group मतलब एस और एस वाला प्लस वन प्लस टू वाले ग्रुप, ठीक है, alkali metal, alkaline earth metal and lanthanide actinide based organometallics, ठीक है। आपने कितना लिया मेटल, तीन टाइप्स के मतलब आपने डिवाइड कर दिया। ट्रांजिशन मेटल मतलब डी ब्लॉक वाले एलिमेंट्स को ले सकते हो आप, मेन ग्रुप वाले एस ब्लॉक वाले एल लैंथेनाइड एक्टिनाइड को ले सकते हो। Among these, the most well developed, mechanistic, understood and widely utilized in catalysis is transition metal organometallic chemistry. इन सब में जो मेन ग्रुप हो गया, लैंथेनाइड एक्टिनाइड हो गया, ट्रांजिशन मेटल हो गया, तो सबसे मोस्ट पॉपुलर, सबसे मोस्ट यूजफुल जो हम लोग होता है ट्रांजिशन मेटल को ही लेके यूजफुल मतलब काम करते हैं, ठीक है, as a catalyst. Therefore the focus of this book will be mostly on transition metal organometallic chemistry. हमारा फोकस कहाँ रहेगा, सिर्फ मतलब मोस्टली रहेगा ट्रांजिशन मेटल और ऑर्गेनोमेटल, मतलब कोई स्कैंडियम कार्बन के बीच में क्या मतलब ऑर्गेनोमेटल है क्या, कुछ भी ऐसा हम लोग पढ़ेंगे, ट्रांजिशन मेटल को ज्यादा पढ़ेंगे।
Transition traditional chemist do not agree to classifying metal cyanide complexes as organometallic. अब बताओ मेटल साइनाइड में सी है, सी है और मेटल है एम सी, हाँ, तो वहाँ पे ट्रेडिशनल केमिस्ट जो थे वो ऑर्गेनोमेटालिक उसको नहीं बोलते थे। While many refers to molecule such as such as the well known Wilkinson catalyst as organometallic even though such molecule lack the required metal carbon bond. अभी विल्किंसन कैटलिस्ट को भी ऑर्गेनोमेटालिक नहीं कहा जाता है, ऐसा बोलते हैं सब लोग, क्योंकि वहां पे क्या था, मेटल कार्बन का कोई बॉन्ड डायरेक्टली नहीं है, ठीक है, तो वहां पे भी वही प्रॉब्लम हुआ। While the latter is formally incorrect, बाद में इसको ठीक किया गया, it is convenient to use when the molecule in question has reaction chemistry that is derived from or will lead to an organometallic intermediate products. देखो यहाँ पे कहने का मतलब ये है कि जो विल्किंसन कैटलिस्ट था उसमें मेटल कार्बन का कोई भी आप देखोगे ना कैटलिस्ट को, उसका कुछ रहता है, रोडियम का कुछ रहता है, C L P P S ऐसा कुछ रहता है, तो उसमें डायरेक्टली मेटल कार्बन का कुछ ऐसा है नहीं वहाँ पे बॉन्ड, ठीक है, तो भी हम उसको ऑर्गेनोमेटालिक केमिस्ट्री के मतलब लेते हैं। ऐसा क्यों लेते हैं? क्योंकि हम जो जब कैटलिस्ट का एक साइकिल होता है, कैटलिस्ट कैटालिटिक साइकिल बोलते हैं, उस साइकिल में मेटल कार्बन का बॉन्ड फॉर्म होता है, इसलिए उसको हम ऑर्गेनोमेटालिक केमिस्ट्री कहते हैं। तो ये सब प्रॉब्लम हो रहा था कि मेटल कार्बन कब बोलना चाहिए कब नहीं होना चाहिए, तो वही बोलना है कि it is convenient to use when the molecule in question has reaction chemistry that is derived from or will lead to an organometallic intermediates or product, ठीक है, तो अगर इंटरमीडिएट फॉर्म करता है तो भी हम उसको ऑर्गेनोमेटालिक केमिस्ट्री ऑर्गेनोमेटालिक ही बोलेंगे। The importance of organometallic chemistry lies in the diversity and versatility as an area which bridges conventional organic and inorganic chemistry and provide a common platform for organic and inorganic chemistry to come together and derive the benefits of both field. ये लाइन का मतलब ये है कि ऑर्गेनोमेटालिक केमिस्ट्री इतना पावरफुल है, इतना पावरफुल है कि ये ऑर्गेनिक केमिस्ट्री और इनऑर्गेनिक केमिस्ट्री का एक ब्रिज का फॉर्म करता है, एक सेतु का, राम सेतु जैसा होता है ना, एक सेतु जैसा फॉर्म होता है, ठीक है, मतलब ऑर्गेनिक इनऑर्गेनिक को ज्वाइन करके रखता है। तो ये बहुत ही इसका एडवांटेज है, इसलिए इसको रिसर्च में तो भाई साहब बहुत ही ज्यादा रिसर्च हो रहा है इस पे। This branch of chemistry plays a vital role in the economy of developed nation as about a third of all chemical produce now produced nowadays as organometallic catalysis. आपको पता है अगर कैटलिसिस मतलब हमें डिस्काउंट मिल जाए तो कोई भी काम मतलब आसानी से हो जाएगा, उसका प्रोडक्टिविटी सब कुछ उसका तेजी से हो जाएगा, ठीक है। जो काम एक हफ्ते में होता था वो एक दिन में हो जा रहा है, एक घंटे में हो जा रहा है। तो कितना इंपॉर्टेंट है कैटलिसिस को फाइंड आउट करना, उस पर कितना ज़्यादा रिसर्च हो रहा है। The application of organometallic compound in organic synthesis, industrial catalysis and materials chemistry have increase the importance of this branch of chemistry, ठीक है। आप समझ रहे हो कहाँ इसका कहाँ यूज नहीं है, हर जगह इंडस्ट्रियल है, ऑर्गेनिक सिंथेसिस मतलब दवा में कहीं पे भी हमें यूज होता है, ठीक है।
अभी सिर्फ हम ये पढ़ेंगे कब कब स्टार्ट हुआ था, कैसे कैसे स्टार्ट हुआ था। एटीन नाइंटी में क्या होता, लुडविग मोंड मोंड थे the founder of the British Chemical Company, ठीक है, फाउंडर थे, कोई भी मतलब उनका नाम था Mond. I C I made N I C O four the first binary metal carbon, उन्होंने पहली बार बनाया था, कभी बनाया था एटीन नाइंटी में, ठीक है। एन आई को लिया, फोर सी ओ ले लिया, वन बार मतलब one bar equal to one eighty approximation लेते हैं कि हाँ इतना ही होता है, और ट्वेंटी फाइव डिग्री सेल्सियस लिया ना, तुम निकल लिया उसने कार्बोनिल लिया, चार मॉलिक्यूल उसने N I C O four बना लिया, कलरलेस गैस वॉल्यूम पॉइंट इतना। एटीन नाइंटी नाइन में क्या हुआ, Barbier reaction was introduced by Philip Barbier, a teacher of Victor Grignard. Grignard reagent तो आप तो बहुत सुने होंगे ग्रिग्नार्ड के बारे में, तो टीचर थे किसके, ग्रिग्नार्ड के, कौन थे, बार्बियर, बार्बियर, फिलिप बार्बियर, ठीक है। उन्होंने क्या किया था, although less versatile than Grignard reagent, हाँ उनका थोड़ा कम जाना जान, कम जानते बच्चे उनको। It allows a reaction to be carried out in one pot and even the presence of water. उन्होंने क्या किया, एल्कीन मतलब ब्रोमाइड के साथ जो भी लिया, वहाँ पे अल्डिहाइड लिया और उसके साथ कंबाइन किया, उन्होंने मेटल क्या लिया, सम, समझने के बाद यहाँ पे हमें फोकस करने की बात है, यहाँ पे ये इन्होंने यहाँ पे जिंक जो टी एच एफ लिया उसको लिया, तो उसके साथ क्या हुआ, यहाँ पे अल्कोहल मतलब एल्कीन ये अल्कोहल बना, ठीक है। नाइनटीन हंड्रेड में ग्रिग्नार्ड रिप्लेसेस, अब देखो उनका ही उस, उनका ही स्टूडेंट नाइनटीन हंड्रेड में क्या करता है, एटीन नाइनटी में ना Grignard replaces zinc with magnesium in the Barbier reaction, ठीक है, अपने टीचर के रिएक्शन में चेंज कर दिया। The Grignard reagents are much more versatile and have more application than argonate zinc. ये जिंक के बारे जिंक का मेटल यूज करके ये मैग्नीशियम एटम का यूज, मैग्नीशियम मेटल का यूज किए थे। ग्रिग्नार्ड ने क्या किया, कीटोन लिया, कीटोन में आर एम जी एक्स जो भी होता है आर उसको लिया, आप यहाँ पे रिएक्शन कराया तो हमारा ये अल्कोहल बना दिया, ठीक है। इन्होंने भी अल्कोहल बनाया था बट उनका उन, मतलब समझे अब क्या हो रहा है। फिर नाइनटीन ट्वेल्व में Victor Grignard and P Sabatier received the Nobel Prize for the Grignard reagents and Sabatier's method of hydrogenation using metal powder, Nobel Prize पाया गया नाइनटीन ट्वेल्व में। नाइनटीन सेवनटीन में कैसा होता है, एक स्टोरी देखो कैसे कैसे चल रहा है। फिर नाइनटीन सेवनटीन में क्या होता है, Williamson Schlenk prepare the first alkyl lithium. अब उन्होंने क्या लिया, लिथियम डेरिवेटिव बनाया, alkyl lithium derivative by trans alkylation of organomercury compound. The synthetic capabilities of lithium derivative even truly replaced Grignard reagents as the primary anionic reactive intermediates, ठीक है। लिथियम लिया उन्होंने और उसमें मरकरी का एमलगम मतलब जो भी होता है, एमलगम नहीं बोल सकते, are to H G लिया उन्होंने, आर एल आई को रिप्लेस कर दिया, ठीक है। एंड नाइनटीन ट्वेंटी वन में क्या हुआ, Thomas Midgley working for G E Motors introduced tetraethyllead as anti knock additive in gasoline. जब भी आप बाइक या कोई भी कार वाले तो उसमें आवाज़ आता है, तो आवाज़ कम करने के लिए क्या उसको करते हैं, एंटी नॉक करने के लिए उसको क्या करते हैं, टेट्राइथाइलेड यूज करते थे पहले पहले नाइनटीन ट्वेंटी वन में, ठीक है, उन्होंने इंट्रोड्यूस किया था इसको। अब उसके बाद क्या हुआ, इसके बाद ये बाद में बंद बैन हो गया है, फिर उसके बाद कुछ और यूज हो रहा है, लेकिन नाइनटीन ट्वेंटी वन में ऐसा हुआ था, एंटी नॉक एडिटिव यूज किया था उन्होंने टेट्राइथाइलेट को। नाइनटीन थर्टी में क्या हुआ था, गे K Ziegler introduce the preparation organolithium compounds by a simpler route. Organolithium उन्होंने बनाया, कैसे बनाया, by simpler route which was further Fine tune by Gilman. Gilman आपको पता ही है, this encouraged wider use of organo organolithium compound, ठीक है। लिथियम लिया उन्होंने, P H C S two O M E लेके ये, ये बना दिया, P H C S two ये, या आर एक्स लिया, आर डाले, आर एल आई बन गया, most common precursor procedure. Nineteen thirty eight में क्या होता है, Otto Roelen discovered hydroformylation oxo process, the first use of organometallic compound in homogeneous catalysis. H two C O है आपका, इसमें आपने एल्कीन में डाला, सी ओ आपने डाल दिया एक्सो प्रोसेस में, ठीक है, आपका ये बन गया एल्डिहाइड बन गया, ठीक है, एल्कीन से आप अल्को ये एल्डिहाइड बना दे रहे हो। नाइनटीन फोर्टी थ्री में क्या होता है, ई जी अपना दो देश आज़ाद हुआ था नाइनटीन फोर्टी सेवन में आज़ाद हुआ था, सो उसके पहले nineteen forty nineteen forty three, मैं इसलिए बता रहा हूँ कोई स्टोरी याद रहेगा, ठीक, याद मतलब मज़ा थोड़ा लेते रहो, पढ़ाई करते हो, ठीक है। नाइनटीन फोर्टी थ्री में क्या हुआ था, E G Roche will discover the direct synthesis of organochlorosilanes which initiated the large scale production of silicones, ठीक है, सिलिकॉन्स लोग के उन्होंने ये बनाया था। नाइनटीन फोर्टी एट फोर्टी एट में डब्ल्यू रेपे, अपना देश आज़ाद हो गया, W Reppe discovered nickel catalysed acetylene acetylene trimerization, ठीक है, एसिटाइलिन से निकल लेकर उन्होंने एक बेंजीन डेरिवेटिव टाइप का बना दिया था। नाइनटीन फिफ्टी वन में two groups independent independently prepared ferrocene and just suggested a sigma bonded structure. The sandwich structure was proposed by Wilkinson, Fischer and Woodward. बहुत बड़े बड़े साइंटिस्ट हैं। एफ लिया उन्होंने, सी पी साइक्लोपेंट ओ लिया, इसने क्या किया, ये बना फेरोसिन प्रिपेयर कर दिया, फेरोसिन मतलब सिक्स वाला, ठीक है। अब आपको ये बाद में पूछेगा स्टैगर्ड है कि इलिप्स क्लिप्स, वो आगे आप लोग पढ़ोगे इसको। नाइनटीन फिफ्टी फाइव में E O Fischer and W Hafner prepared bis benzene chromium by rational synthesis, also F N has had probably made the same by reaction of C R C L three and P H M G B R in nineteen nineteen, ठीक है, क्रोमियम को उन्होंने बनाया। नाइनटीन फिफ्टी नाइन के Ziegler and G Natta develop olefin polymerization at low pressure using using mixed metal catalyst. देख रहे हो आप कितना काम हुआ इस पे। नाइनटीन फिफ्टी नाइन में first stabilization of cyclobutadiene by complexation to a metal, ठीक है। Nineteen sixty one discovery of Vaska's complex which reversibly bind oxygen. Nineteen sixty में इनको नोबेल प्राइज मिलता है जिगलर एंड नाटा को। नाइनटीन सिक्सटी फोर में E O Fischer prepare the first metal carbene complex. Metal carbene, metal और कार्बन के बीच में डबल बॉन्ड रहेगा तो मेटल कार्बीन बोलेंगे, ट्रिपल बॉन्ड रहेगा तो मेटल कार्बाइन बोलेंगे, ठीक है। नाइनटीन सिक्सटी फाइव में Wilkinson and Coffin separated separate studies used P P S three R S C L as a homogeneous. Wilkinson का स्टेप जो आपको बोल रहा था यही है, as a homogeneous catalyst in the hydrogenation of alkene, ठीक है। नाइनटीन सिक्सटी एट में William S Nolan discovered asymmetric catalysis whereby complexes containing chiral ligands catalyze the conversion of achiral substrate to chiral product with high enantiomeric excess. The first such system involves the asymmetric hydrogenation of alpha aceto acetamidocinnamic acid derivative using a rhodium catalyst, ठीक है, ये हो गया। नाइनटीन सेवेंटी टू में F F R F Heck and T Mizoroki discovered the palladium catalyzed substitution of vinylic hydrogen atoms with aryl halide with open which open up diverse palladium based catalysis reaction in organic chemistry. Nineteen seventy three में क्या होता है, E O Fischer prepare the first metal carbyne complex. Metal carbyne nineteen seventy three में प्रिपेयर हुआ, ठीक है। नाइनटीन सेवेंटी थ्री में उनको नोबेल प्राइज मिला, Nobel prize for E O Fischer and C Wilkinson for the work on metal sandwich compound. Nineteen seventy six में क्या होता है, M F Laporte prepared the first main group elements dimethylenes by making the first tin tin double bonded compound. Nineteen seventy nine में क्या होता है, Suzuki and Miura publish publish their first paper on Suzuki coupling of aryl boronic using palladium catalyst, ठीक है। ये उन्होंने ये बनाया था। आप समझ पूरा ऑर्गेनिक केमिस्ट्री का एक रिवीजन पढ़ रहे हो कि हाँ पढ़ना क्या है। नाइनटीन एटी में Walter Kaminsky made zirconium based catalyst exclusive for iso and syndiotactic propylene, ठीक है। आइसोटैटिक क्या होता है, सिंडियोटैटिक आपको सब पता चलेगा बाहर, मतलब बाद में। नाइनटीन एटी वन में Roberts West made the first stable compound having a silicon silicon double bond silicon. Nineteen ninety में Richard Short discovered a molybdenum based catalyst of for olefin metathesis. Nineteen ninety one में J M Hawkins made the first fullerene based organometallic compound which was also the first structurally characterized fullerene derivative, ये हो गया। Later on host of organometallic compounds with direct metal carbon bonds with eta eta two bonding was discovered. Nineteen ninety five में Roberts group prepared the his ruthenium based olefin metathesis, Grubbs Grubbs catalysis बोलते हैं इसको। नाइनटीन नाइंटी सेवन में C C Cummins show the C atom as a ligand in organometallic compound. Nineteen ninety seven में G B Robinson synthesized the salt N A two A R G A G A A R and postulated gallium gallium triple bond. देखो टू थाउजेंड वन में क्या होता है, W S Knowles receive the Nobel Prize of for asymmetric hydrogenation along with K B Sharpless and R Noyori. Two thousand two में E Nakamura prepared pachyferrocenes molecule hybrid of ferrocenes and fullerenes by treatment of C sixteen H M E five R C seventeen H M E three with F E C five C P C O two I C, ठीक है। टू थाउजेंड फोर में X prepared the first silicon silicon triple bond molecule and carried out its structural characterization. कहीं सिंगल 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 बॉन्ड बना, कहीं सिलिकॉन के बीच में कभी डबल बॉन्ड, कभी ट्रिपल बॉन्ड, ऐसे ही डिस्कवर आगे बढ़ता गया, ठीक है। टू थाउजेंड फोर में E Karama prepare the first zinc one organometallic compound, ये हो गया। टू थाउजेंड फाइव में S Chauvin French Robert H Grubbs Richard R Schrock U S A receive the Nobel Prize for olefin metathesis. Two thousand five में Philip Power prepare the first stable organometallic compound with a possible quintuple bond. अभी देखो क्विंटपल बॉन्ड मतलब फाइव फोल्ड, मतलब फाइव बॉन्ड्स रहेंगे यहाँ पे। टू थाउजेंड सिक्स में Peter Peter C Olharz prepared hexaferrocene benzene through as impossible molecule, impossible molecule बोल दिया गया इसको, ठीक है।
अभी ये इतना हमारा स्टोरी कब तक कहाँ तक था, टू थाउजेंड सिक्स तक का, ठीक है। आगे भी स्टडी अभी आप काउंट करते जाओगे, एंडलेस ऐसे स्टडीज हैं, चलता रहा रिसर्च, ठीक है। तो मेन मेन इंपॉर्टेंट जो आपको organometallic chemistry में इंपॉर्टेंट है, जो नेम रिएक्शन था या कुछ भी था, आपने एक बार सुन लिया नाम उनका क्या क्या, अब उसको डीप में पढ़ेंगे, अच्छे से पढ़ेंगे, कैसे पढ़ते हैं, बहुत ही इंटरेस्टिंग टॉपिक है। यहाँ जैसे आप अगर पढ़ते पढ़ते हो बहुत अच्छा स्टोरी है, और ये बुक तो बहुत अच्छा स्टोरी के साथ बनाया गया है, ठीक है। One point three importance of organometallics compound. अभी इम्पोर्ट ऑर्गन इसका इंपॉर्टेंस क्या था, देखो इतना तो बन गया कि मेटल कार्बन के बीच में कहीं बॉन्ड बना उसको ऑर्गेनोमेटालिक कंपाउंड बोलेंगे, लेकिन इसका इंपॉर्टेंस क्या है, तो organometallic compound as a reagents. Reagents आपको पता है कि ऑर्गेनिक केमिस्ट्री में रिएजेंट्स का बहुत ही अच्छा यूज है, मतलब रिएजेंट्स एक बहुत ही मेजर टॉपिक है, उससे पूरा रिएक्शन वेक्शन सब कुछ होता है, ठीक है। अब उसको रिएजेंट से ट्रीट करते हैं, तो organic chemistry use organic chemistry वाले क्या करते हैं, यूज करते हैं organometallic compounds as a reagent as well as a catalyst. Reagent जैसा भी यूज करेंगे और उसको एज अ कैटलिस्ट भी यूज करते हैं। The usefulness of organometallic compound, especially the alkali and alkaline earth metal compounds such as butyl lithium or and organomagnesium reagents, is the most visible face of organometallics to organic chemistry. मतलब मेनली जो और, मतलब ऑर्गेनिक केमिस्ट्री ये होता है वो ये होता है, मतलब अल्कली और अल्कलाइन अर्थ मेटल वाले कंपाउंड, जैसे लिथियम हो, बट ये लिथियम वाला हो गया, मैग्नीशियम, ग्रिग्नार्ड, सबको पता है कितना यूज होता है ऑर्गेनिक केमिस्ट्री में, ठीक है, वही बोल रहे हैं। A variety of carbon carbon coupling reaction such as Suzuki, Sonogashira, Heck, Negishi which use palladium complex. वो क्या यूज करते हैं, पैलेडियम, मतलब पैलेडियम का कॉम्प्लेक्स यूज करते हैं, and involve organometallic intermediates as are well known for their functional group tolerance. Organosilicon protecting, organosilicon क्या protecting group such as trimethylsilane, ये सब प्रोटेक्टिंग ग्रुप है, मतलब किसी अल्कोहल को, कुछ भी, किसी को कीटोन को, कुछ को मतलब प्रोटेक्ट करना है तो हम ये प्रोटेक्टिंग ग्रुप यूज करते हैं। Tertiary butyl dimethylsilane T B D M S और T I TIPS tri isopropyl silyl also form an integral part of the organic chemistry preparatory, ठीक है। Organic chemist use many organometallic reagent and catalysis for very specific application. Some of these are highlighted below. जैसे कि ऑर्गेनोजिंक, उनका क्या है, बार्बियर पता था, ग्रिग्नार्ड के टीचर है भाई साहब है, ठीक है। Organozinc reagents, the Barbier reaction eighteen ninety-nine, the zinc equivalent of the Grignard reaction and actually the older and the more tolerant of the two. In the presence of traces of water, the formation of organomagnesium halide will fail, whereas the Barber reaction can even takes place in water. देखो क्या होता है, ग्रिग्नार्ड रिएक्शन को हम बिल्कुल मतलब वाटर होना ही नहीं चाहिए रिएक्शन में, जैसे भी एक बूंद भी वाटर आना हमारा पूरा रिएक्शन होगा ही नहीं होगा, कुछ अलग हो जाएगा, ठीक है। तो इसलिए ग्रिग्नार्ड रिएक्शन का बहुत बड़ा डिसएडवांटेज है कि हम उसको एक्वस मीडियम में मतलब पानी के प्रेजेंस में कर ही नहीं सकते। लेकिन बार्बियर क्या था, जिंक वाला जो जिंक इक्विवेलेंट कॉम्प्लेक्स है वो हो जाता था वहाँ पे।
इसीलिए वहाँ पे बोला कि Barber reaction can even take place in water, ठीक है। On the down side organo zinc compounds are much less nucleophilic than Grignard. Nucleophilic मतलब कि उसका ज़्यादा देने, मतलब न्यूक्लियोफाइल क्या होता है, जो इस इलेक्ट्रॉन रिच होता है, इलेक्ट्रॉन रिच को न्यूक्लियोफिलिक बोलते हैं, ठीक है। तो organic zinc compounds are much less nucleophile, वो कम न्यूक्लियोफाइल है, ठीक है, as compare to Grignard reagent. The Reformatsky reaction which converts alpha haloester and aldehyde to beta hydroxy ester also goes through an intermediate organozinc halide. In the Simmons-Smith reaction, the carbenoid iodomethyl zinc iodide reacts with alkene to form cyclopropane, ठीक है, C H two group मतलब epoxide से जोड़ जाता है वहाँ पे। The Negishi coupling involve palladium catalyzed cross coupling of organo zinc reagents, ठीक है। अभी सेकंड है organo copper reagents. The most useful organo copper reagents are lithium dialkyl cuprates R two C U L I. ये तो आपको पता है गिलमैन में भी बहुत ज़्यादा यूज होता है, मतलब गिलमैन का ये है R two C U L I. This are form by the reaction of two equivalents of organolithium compound with a copper halide. Copper halide और ऑर्गेनोलिथियम को हम लोग कंबाइन करें तो हमारे ये बनेगा R two C U L I. This reagents are soluble in ether, ये soluble होता है ईथर में, and are useful in the displacement of halogen, specially in the coupling of two different alkyl halide. ये और ये हैलोजन को डिस, मतलब डिस्प्लेस करने, हटाने, रिप्लेस करने के लिए यूज होता है, ठीक है, मतलब ये होता है। Also known as a Corey Posner House White Whiteside synthesis, ठीक है। नाम इतना बड़ा उतना याद करना, मालूम इसका काम क्या होना ये आपको पता होना चाहिए। Are to C U L का रिप्लेस करता है हैलोजन को। Addition to alpha beta unsaturated aldehyde and ketone bring out the difference in the reactivity because between organocopper reagents on on the one hand and the organomagnesium and lithium reagents on the other, while organolithium and magnesium reagents react by simple addition. That is when the nucleophile adds across the double bond of the carbonyl group called one two addition. It resembles addition to conjugate diene. The dialkyl cuprate preferentially react by conjugate addition called one four addition. ठीक है, ये हमारा हो गया, न्यूक्लियोफाइल आया यहाँ पे जुड़ गया, वन टू एडिशन हुआ, यहाँ पे one four addition, R two C U L I डालेंगे तो वन फोर एडिशन होगा, और बाकी ये नहीं रहेगा, R L I R M G X डाला तो वन टू एडिशन होगा, ठीक है। कितना हमें वन फोर बना तो R two C U L कितना अच्छा है ये। अभी थर्ड है मतलब ऑर्गेनो कैडमियम रीजन, कैडमियम के बारे में पढ़ेंगे उसमें। The the alkyl group present in the organocadmium compounds are less nucleophilic than those in the organozinc compound due to general increase in electronegativity going down the group twelve, ठीक है। हमारा ऑर्गेनोकैडमियम बहुत मतलब सबसे कम होता है इसमें न्यूक्लियोफिली में। This reduced reactivity is demonstrated in the conversion of acid chloride to ketones using this reagent. मतलब क्या होता है, हमें क्या कन्वर्ट करना है, कन्वर्जन ऑफ एसिड क्लोराइड को किसमें, कीटोन में कन्वर्ट करना, हम ये रिएजेंट यूज करते हैं, ठीक है।
जितना कम, अच्छा आप ये समझ लो जितना कम रिएक्टिविटी होता है ना उतना ज़्यादा सेलेक्टिविटी होता है, ठीक है। तो इन लोग का ज़्यादा यही यूजफुल होता है कि रिएक्टिविटी का मतलब प्रॉपर उसके लिए यूज़ करेंगे जिसका इसका हमें बनाना है, ठीक है। जैसे हम are one four बनाए तो हम ये गिलमैन ही यूज़ करेंगे, one R two C U L I use करेंगे, ठीक है। With Grignard reagent such as such a reaction would continue to form the tri, tri tertiary alcohol, ठीक है। ये हमारा अल्कोहल हो गया, एम जी एक्स मतलब कीटोन से अल्कोहल बना दिया एम जी एक्स डाल के, और क्या are to C you डालेंगे तो हमारा कीटोन बन जाएगा, ठीक है। क्यों कितना अच्छा ये हमें, ये हमारा क्या एसिड क्लोराइड है, ठीक है। एसिड क्लोराइड में हम क्या करना है, कैडमियम डालेंगे तो कीटोन बनेगा और ग्रिग्नार्ड डालेंगे तो हमारा अल्कोहल बन जाएगा। अभी ये क्या है, ऑर्गेनो आयरन रिएजेंट, ठीक है, आयरन I F E वाला। The efficiency of the F E C O three moiety in protecting one three dienes and it it used as a stereo directing group in various type of reaction is well documented. Acyclic diene tricarbonyl iron complex are valuable intermediate, particularly for the asymmetric synthesis of polyenic natural products and structural analogs. The diene system is temporarily protected and this allows reaction to occur at remote center of the molecule without interference from the dienes. Another interesting fact is that the chemical reactivity of the molecule can be altered or completely modified as against the uncomplexed compound. ठीक है, ये हो गया हमारा। Planar uh, chirality uh, shown by organometallic compounds such as ferrocene and other sandwich compounds in is unique and makes a very significant contribution in the area of asymmetric catalysis. Ferrocene इन लोग का कितना ज़्यादा यूज है asymmetric catalysis में। Unlike other forms of chirality, there is no racemization possible without bond breaking in such molecules. ठीक है, derivative of ferrocene and a few other stable metallocenes and half sandwich complexes are well known for their planar chirality. Many organic species which are highly unstable and often invoked as intermediate can be stabilized once they are bound to metal. This provide valuable evidence for their mechanism, especially the formation of intermediates. The example given below show how the highly unstable cyclobutadiene and benzyne molecules are stabilized by metal complexation. ठीक है, The interest of inorganic chemistry in organometallic chem chemistry is dominated by the usefulness and diversity shown by organometallics as a homogeneous catalysis. ठीक है, inorganic chemists also explore the synthesis of new organometallic compound, their stability, structure studies, and then determine their potential application, especially as a catalyst. कितना ज़्यादा inorganic chemistry use हो रहा है इसका catalysis का। To a minor extent, they are also interested in using organometallic compound in the production of device and as a carrier for depositing a fine coating of specific metal. ठीक है, coating के लिए use होता है as a polymer and a material precursor. Most of these will be discussed in the forthcoming chapter. ये आगे chapter में समझेंगे। ठीक है, one point three point two organometallic compound as additives.
Organometallic compounds find application either as a bulk additive for modifying the existing property of a specific compound or as a catalyst in the synthesis of industrial important organic compound, especially in the reaction where stereospecificity is required. Due to strict environmental safety rules and regulation, the use of organometallic compound has been dwindling in the former category, while their use has increased over the years as a homogeneous catalysis. ठीक है। For many applications, it is not easy to find alternative for organometallic compound and hence they are used even today through in much less amount any situation where they do not cause much environmental harm. मतलब यहाँ पे ये बोलने का ये इनका ये बोलने का मतलब है कि कैटलिसिस से हमारा क्या होता है, अमाउंट बढ़ जाता है, टाइम बच जाता है, सब कुछ हो जाता है, एनवायरनमेंट के लिए भी बहुत अच्छा होता है। बट ऐसे भी कुछ रिएक्शन आज तक हैं जो हमारा अल्टरनेटिव ऑर्गेनोमेटल, मतलब हमें कैटलिस्ट मिला ही नहीं उस रिएक्शन का, तो उसका जो अमाउंट है छोटा कम है, ठीक है, तो उसमें हमें काम चलाना पड़ रहा है, लेकिन वो आगे रिसर्च हो रहा है उस पर। Some of the well known example are given below. Triethyl lead anti knocking agent के लिए आपको बोला था यहाँ पे, और एम एम टी ये देखो एंटी नॉकिंग के लिए ये भी यूज होता है। Ferrocene, T B T example of well known organometallic additive. अब टेल पढ़ते हैं, triethyl lead. Thomas Midgley working at General Motor Research U S A discovered in nineteen twenty-one that tetraethyl lead, a viscous colorless viscous colorless liquid, can act as an effective anti-knock knocking agent. Particles of lead and lead oxide P B O are formed on combustion of T E L added gasoline. This helps, क्या करता है, this helps the gasoline to burn more slowly. अभी तेल अपनी हम लोग डालेंगे, डीजल या पेट्रोल जो भी डालेंगे, वो धीरे धीरे बर्न करेगा ना, तो उसका इफिशियंसी, नॉकिंग ये सब बहुत अच्छा रहेगा, ठीक है। लेकिन अगर वो फास्ट जलेगा तो उसका नॉकिंग बहुत ज़्यादा फास्ट रहेगा। तो उसी को रोकने के लिए हम क्या किए थे, मतलब उस साइंटिस्ट ने क्या यूज किया था, ट्राइथाइल लेड डिस्कवर किया था, ठीक है। Gasoline to burn more slowly and smoothly, preventing knocking and with higher octane ratings. After experimenting with chemicals such as iodine and aniline and trying out variety of organic and organometallic additive, Midgley discovered the very high relative anti-knocking knock effectiveness of T E L. Table one point one gives as a comparison of T E L with some of the other early additive. In nineteen seventy, the annual consumption of lead in the anti-knock additive peaked at two hundred seventy-nine thousand metric tons per year in the U S A and three hundred twenty-six thousand metric tons worldwide. ठीक है, टेट्राइथाइल कैसे प्रिपेयर करते हैं, इथाइलेट कैसे, मतलब आपने लेड ले लिया, सोडियम ले लिया और C H three C H two C L लिया, मिक्स कर लिया, आपको ये बन जाएगा, ठीक है। और बाई प्रोडक्ट का एन ए सी एल बनेगा। Relative anti knock effectiveness of selective early organometallics and organic gasoline additive.
एडिटिव अपना एनिलीन है, रिलेटिव इफेक्टिवनेस ये है, ठीक है। इसका मतलब उन्होंने लिया था इथेनॉल, ट्राइथालिन, ये डाइथाइलिन, मतलब कितना उन्होंने लिया था। और रेटिंग देखो इसका वन वन एट सबसे ज़्यादा इसका ही था, ठीक है। More powerful high compression engine were built to use a higher octane leaded gasoline. One of the initial drawbacks was the, was that the solid lead and P B O formed were found to quickly quickly accumulate and affect the efficiency of the engine. ठीक है, तो मतलब क्या होता था, जो अपना लेड था सॉलिड और पीबीओ लेड ऑक्साइड जो था वो एक्यूमुलेट कर लेता था इंजन में और इफेक्ट करता था इंजन को, ठीक है। To solve this problem lead scavenger such as ethylene di dibromide and one two dichloroethane were tried out were tried out and were used in conjunction with T E L. उसके साथ अब डाला गया, मतलब इस प्रॉब्लम का सोल्यूशन निकालने का हम लोग क्या करते हैं, इथिलीन डाइब्रोमाइड और वन टू डाइक्लोरोइथेन उसमें मिक्स करके डाला गया। This compounds form volatile but poisonous, ये वोलाटाइल था बट पॉइजनस, आपको पता है लेड कितना ज़्यादा पॉइजनस होता है, the heavy metals होता है, but poisonous but poisonous lead bromide and lead chloride respectively and are released as exhaust from from the engine, ठीक है, और इंजन से बाहर निकलता है वो poisonous gas. An additional problem associated with leaded gasoline is that lead in the exhaust pipe would poison the catalytic converter, standard component for modern cars. Catalytic converters which serves to oxidize unburned hydrocarbon, carbon monoxide, nitrogen oxide contain platinum groups metal and that get inactivated by lead, ठीक है। Leaded gasoline in cars was uh, was phased out in the U S A from nineteen seventy-three, in the European Union from two thousand, in China two thousand one, and was banned in Canada from nineteen ninety. In India, the phasing out began in nineteen ninety-four and was completed by two thousand. two thousand तक completely ban हो गया था। T E L remain is an integrate of aviation gasoline and is also still available from a limited number of outlets as a fuel additive, mostly for owners of classic and vintage cars and motorcycles. In addition, T E L is still in use as an integrate in the fuel used by NASCAR in the racing series and in many underdeveloped and developing countries. ठीक है, मिथाइल अभी वो भी मतलब यूज हो रहा है, इसका ये बोला। अब सेकंड है M M T, methyl cyclopentadienyl manganese tricarbonyl. This is an organometallic manganese का manganese का organometallic manganese carbonyl compound manufactured by ethylene Ethyl Corporation and sold under names such as Hitech three thousand and A K thirty-three X. Unlike the non-methylated analog sim, uh, cymantrene C P M N C O thrice, which has melting point of seventy-five degrees Celsius, M N T is a liquid, melting point कितना है minus one degree Celsius and has anti-knock property quite similar to T E L, ठीक है। तो टेल का एक अल्टरनेटिव क्या आ गया, एम एम टी, क्या उसका नाम है, मिथाइल साइक्लोपेंटाडाइनल मैग्नीज ट्राइकार्बोनिल, ठीक है, C P M N C O thrice.
Ethyl Corporation also indicated that amount of M M T required as additive is much less compared to T E L per liter of petrol. एक एक लीटर पेट्रोल में बहुत ही कम अमाउंट M M T use होता है as compared to T E L. Marketed initially in nineteen fifty-eight as a supplement to tetraethyllead, M M T was later used to increase the octane number in unleaded gasoline. Through banned as a gasoline additive in the United States from nineteen seventy-seven to nineteen ninety-five, M M T has been used in Canadian gasoline since nineteen seventy-six and was recently introduced in Australia. The Clean Air Act of nineteen seventy-seven banned the use of M M T until the Ethyl Corporation could prove that additive would not lead failure for of new car emission control system. ठीक है, उन्होंने प्रूव किया कि नहीं इसमें कुछ इथाइल लेड ऐसा कुछ करके नहीं है। Uh, as a result of this, the Ethyl Corporation began a, le- a legal battle with the E P A. ठीक है, claiming that M M T was a harmless to automobile in nineteen ninety-five. वही स्टोरी चलता रहा। In nineteen ninety-five, the U S Court of Appeals ruled that E P A had exceeded its authority and as a result M M T becomes a legal fuel additive in the United States. Global car makers in the U S and Canada state categorically in the in their respective warranties for cars that they do not recommend the use of petrol that contains M M T as it adversely affects the spark plug and emission system. <clears throat> Although initially used in some refineries in India, the use of M M T was discontinued completely in India from two thousand six. Studies have demonstrated that gaseous emission can increase by as much as one hundred eighty-two percent, one eighteen to one forty-three percent due to damaged emission control system caused by manganese deposits. देखो कितना बेकार इंजन खराब हुआ इससे, ठीक है। It also lowers fuel economy, fuel economy को भी कम, मतलब बैन हो गया two thousand six में। The health hazards associated with M M T use have been hotly, uh, hotly debated for decades. A two thousand three study by the National Industrial Chemical Notification and Assessment Service N I C N A S of Australia suggested that M M T was highly toxic to human. Australia में क्या रिसर्च हुआ और क्या पाया गया कि M M T बहुत ही टॉक्सिक है ह्यूमन के लिए, but rule that airborne concentration of manganese as a result of car emission from vehicles using fuel containing M M T were not high enough to cause a major health problem, due, due in part to fears of remaining from the environmental disaster that was leaded gasoline and questionable effect of M M T on automobile engines. M M T used in the United States as a gasoline additive has been virtually non-existent. Chronic exposure to manganese have, has been known to cause magnesium. The symptoms of magnesium are similar to those of Parkinson disease. ठीक है, ये आपका हो गया टेल और M M T के बारे में। Now Ferrocene, carbo carbonaceous particulate matter emitted by diesel engine constitute a significant health hazard. Diesel engine क्या होता है, ये पार्टिकुलेट निकलता था, उससे क्या हुआ, एक सिग्निफिकेंट हेल्थ हैजार्ड होता था। In addition to anti knock property, another objective of using fuel additive is to reduce soot emission. The soot uh, suppressing property of ferrocene are well known from different combustion system. ठीक है, फेरोसिन का ही property. Ferrocene is readily soluble in liquid fuels. Ferrocene soluble होता था लिक्विड फ्यूल में easily. Is air stable, air stable है, नॉन टॉक्सिक है एंड अनयूजली हीट स्टेबल। ठीक है, various studies prove that ferrocene reduce the formation of carbonaceous matter during combustion by more efficient burnout of the fuel. Iron oxide part, uh, particles that are formed by uh, may act as a catalyst to promote soot burn out in oxygen rich region of the combustion system. Ferrocene is also the safest additive you, uh, used so far. बहुत अच्छा यूज करने के लिए सेफ है, as it does not cause any environmental pollution or health related hazards. ठीक है, कोई मतलब environment को uh, मतलब ये मतलब दिक्कत नहीं है, सब कुछ अच्छा है। It is claim that if used as a fuel if used as a fuel catalyst for rocket propellant it can improve the combustion speed by one to four times. ये क्लेम करता है कि अगर हम फ्यूल मतलब रॉकेट वाले फ्यूल में वहाँ पे यूज करें तो उसका जो कंबशन स्पीड है वन टू फोर टाइम्स बढ़ा सकता है। ठीक है, lower the temperature of exhaust pipe and avoid infrared chase. ठीक है, when used in fuels oil such as diesel oil, heavy oil, light oil, it can eliminate smoke, save energy and reduce air pollution. Adding zero point one percent ferrocene to diesel oil can cut down the consumption of oil by ten percent to fourteen percent. ठीक है, zero point one percent ferrocene डालने से डीजल में कितना कंजम्पशन यूज मतलब बच जा रहा है हमारा, ten percent to fourteen percent बच जा रहा है। Eliminate smoke smoke by thirty to seventy percent, हमारा स्मोक भी बच जा रहा है जो धुआं निकलता है thirty to seventy percent, and improve power by more than ten percent. Unfortunately the iron oxide based deposits form from ferrocene can form a conductive coating on the spark plug surface leading to spark plug failure in vehicles. इसका ये डिसएडवांटेज मतलब दुर्भाग्यवश ये क्या हुआ कि आयरन ऑक्साइड जो डिपॉजिट होता था फेरोसिन से, वहाँ पे क्या होता है कि स्पार्क प्लग को मतलब हार्म करता है। ठीक है, Figure one point two shows that how adding ferrocene to diesel oil can reduce the level of soot in the smoke produced. ये देखो, burning of diesel oil with and without ferrocene as a additive. With में देखो डीजल ऑयल विदाउट फेरोसिन में इतना धुआं फेंक रहा है और विद फेरोसिन में कुछ नहीं। ठीक है, alternative to organometallics fuel additive, oxygenate blending adds oxygen to the fuel by using oxygen bearing compounds such as methyl tertiary butyl ether M T B, ethanol as a Ethyl tertiary butyl ether E T B and reduce the amount of carbon monoxide and unburned fuel in the exhaust gas. It in many areas throughout the United States of America, oxygenate blending is mandatory. ठीक है, although M T B was projected as a viable alternative to organometallic additive, it also has come under severe criticism, criticism and a possible ban as it gets into groundwater. Although it is not very toxic, it is not it is not very biodegradable either and has a strong taste and smell, noticeable at the fifteen parts per million level. There has been a strong movement to ban it from petrol in California in particular. Probably another oxygen containing compound such as ethanol, which will be more environmentally friendly, may become a major player. Such compounds may not be toxic, through they will be probably increase the cost of gasoline. Also, storage uh, system have to be modified since alcohol such as ethanol absorbs water and can lead to rusting and growth of bioorganism in the fuel tank. ठीक है, कुछ ना कुछ फायदे घाटे हर चीज में था। Now bis tributyl tin oxide T B T, marine fouling, the attachment of uh, crustaceans and other slow moving sea creatures to submerged part of the sea at a sea is common problem faced by ship owners and naval fleets. Tributyl tin antifoulants मतलब provides ship owners with effective protection against marine fouling growth for a period up to existing five years. To the modern ship owner, the impact of folding fouling is notably fuel felt in fuel speed and economy. As little as five percent fouling on the hull of the tanker can increase fuel cost by seventeen percent. At one study has shown that one millimeter thick layer of slime can cause a fifteen percent reduction in ship speed. Once fouling has been established, the only lasting solution in a costly docking of the ship to remove such growth and restore the smoothness of the hull with an effective anti-fouling paint system. The most effective and economy method so far to prevent fouling growth of ship has been used to cause continuously releasing anti-fouling biocides. The most effective among such as such compounds has been bis tributyl tin oxide T B T. Before the entry of T B T, shipbuilders used a formulation of natural wood rosins and copper oxide, which was effective for a smaller period of time. In the nineteen seventy, organotin, organotin copolymer paints were recognized as effective biocides and a soluble paints binder which would physically smooth the surface once applied and release the biocide at a constant rate. ठीक है, वो मतलब जो जहाज वहाज में सीप में जो जंग लग जाते थे उसको, और जो फॉइल एक होता है ना हरे कलर का होता है, तो उसको बचाने के लिए यूज होता था organotin. For over period of uh, around five years, uh, U S Navy estimate in nineteen eighty-six indicate that uh, fleet-wide use of organotin paints can save one hundred ten million in fuel cost.
In the late nineteen seventy as as a link was established between T B T and deformities in oyster and the other shellfish, especially in harbors. It was later noted that malformation could be introduced by very slow low concentration of T B T. The Marine Environment Protection Committee has put in place a ban of ban on T B T based paint from two thousand three so that no T B T paints will remain on ship after two thousand eight. However, a uh, viable alternative is still not fully established. Silicone polymer are being tried currently as antifoulants but with restriction. one point three point three organometallic compound as a catalyst. Traditionally, industrial uh, process use heterogeneous catalysis where reactant pass through a bed or gauze of solid catalyst. ठीक है, हेट्रोजीनियस कैटलिसिस क्या होता है, जब अपना रिएक्टेंट का और कैटलिस्ट का फेज डिफरेंट होता है उसको हेट्रोजीनियस कैटलिस्ट बोलेंगे, और जब रिएक्टेंट और कैटलिस्ट का फेज सेम हो, जैसे दोनों सॉलिड है, अपना रिएक्टेंट भी और अपना कैटलिस्ट भी, दोनों सॉलिड तो हमको बोलेंगे होमोजीनियस कैटलिस्ट, मतलब सेम फेज में होना चाहिए। सेम फेज मतलब होमोजीनियस, डिफरेंट फेज रहा तो हेट्रोजीनियस। ठीक है, वही बोला traditional industrial process use heterogeneous catalysis where reactant pass through a blade or gauze of solid catalysis catalyst. However, most laboratory reaction use homogeneous catalysis, reactant product in the same phase, often as a liquid. This means that valuable catalyst either remains in the product or has to be separated from the mixture by tedious and expensive method. इस पे मतलब क्या होता था होमोजेनियस तो क्या होता था, बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम होता है उनको निकालने का, कैटलिस्ट को बाहर सेपरेट करने के लिए। Specially for pharmaceutical and food industry it is not good to have catalyst contaminating the product, मतलब अच्छा नहीं होता कि प्रोडक्ट में हमारा कैटलिस्ट भी प्रेजेंट हो। There are also many chemical transformation which are unique to homogeneous catalysis with no satisfactory heterogeneous analogs known. ठीक है, this include the oxidation of ethylene to acetylene by Host-Wacker process, palladium copper chloride, and the hydrocyanation of buta one three diene to adiponitrile by doped Ni phosphate. ठीक है, the advantage of using organometallic homogeneous catalysis are many and selectivity in product formation is a major attraction, especially in the synthesis of chiral molecules. Well known organometallic uh, homogeneous catalyst क्या होता है इंडस्ट्री में, जैसे हाइड्रोफॉर्मेशन करना है तो हमें C O two C O eight करना है, ठीक है। अगर हमें मिथेनॉल कार्बोनाइजेशन करना है उसको क्या बोलेंगे, R H C O two I two minus, hydroformation H R H C O P P S three, ethylene oligomerization N I C O D ये वाला इथिलीन ये हो गया, ठीक है, मिथेनॉल कार्बोनाइजेशन, ये सब हमारे कैटलिसिस है, ठीक है। इस हिसाब से हमारा ये चैप्टर फिनिश होता है और I hope आपको ये चैप्टर बहुत ही अच्छे समझ समझा होगा। ये हमारा इंट्रोडक्शन चैप्टर था और इस हमारे सप्लीमेंट्री, ठीक है। और नेक्स्ट चैप्टर हमारा रहने वाला है eighteen the eighteen valence electron rule, ठीक है। तो प्लीज़ गाइज आप लोगों को अगर ये वीडियो अच्छा लगा हो तो आप लाइक कीजिएगा, सब्सक्राइब कीजिएगा, शेयर कीजिएगा और इस चैनल को प्लीज़ सपोर्ट करिए, ठीक है।
और, और अपने हेल्थ पे ध्यान रखिए, पढ़ाई करिए और जितना हो सके आप अपने पढ़ाई में टाइम दीजिए और कुछ ना कुछ नया सीखिए। Thank you so much guys, thank you so much.